नमस्कार, हिमाचल प्रदेश सभी की बड़ी खबरों में आप सभी का स्वागत है। खबरें साझा करने से पहले आप सभी से एक निवेदन है, अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया करके हिमाचल प्रदेश की हर ताज़ा खबर पाने के लिए भी सब्सक्राइब जरूर कर दें। हिमाचल प्रदेश में जहां स्कूल कॉलेज को जो है अब वो तीन से चार फरवरी से जो है वो खोलने का निर्णय यहाँ पर लिया गया है। वहीं आपको बताते चलें कि अब सभी बच्चों के लिए जो है ये अनिवार्य कर दिया गया है कि उनके पास जो है वो कोरोना टेस्ट हुआ होना चाहिए, उसकी रिपोर्ट नेगेटिव उनके पास होनी चाहिए। इसके अलावा वैक्सीनेशन भी सभी का जो है हुआ होना चाहिए, क्योंकि नाइन्थ टू ट्वेल्थ अगर हम बात करें तो उनका भी वैक्सीनेशन जो है अभी सेकंड डोज भी शुरू हो गया है। और वहीं कॉलेज की बात करें तो ऑलरेडी उनका जो है वो वैक्सीनेशन का सेकंड डोज अभी कंप्लीट हो चुका है। तो ऐसे में सभी स्टूडेंट्स को जो है यहाँ पर ये रिक्वायरमेंट रहने वाली है कि सभी का जो है वो कोरोना टेस्ट लिया जाएगा जब भी उनकी क्लास लगेगी उससे पहले। और वहीं एक बेंच पर जो है केवल एक ही स्टूडेंट को यहाँ पर बिठाने के निर्देश जो है वो शिक्षा विभाग ने जारी किए हैं। कुछ इस तरह की बड़ी अपडेट जो है आज की रही है। इसके अलावा आपको बताते चलें कि हिमाचल प्रदेश में जो है वो पेपर से रिलेटेड यहाँ पर बड़ी अपडेट हमारे पास ये आ रही है कि जो पेपर हैं वो पंद्रह दिन बाद जो है वो करवा दिए जाएंगे। अभी पंद्रह तारीख से पहले पहले उसके लिए आपके पास जो है वो जो शेड्यूल है वो जारी कर दिया जाएगा। जो मिड टर्म है, चाहे वो स्कूलों की बात करें, हम कॉलेज की बात करें तो कॉलेज में भी यहाँ पर एग्ज़ाम होने हैं, तो उनके भी जो है एग्ज़ाम वो भी कंडक्ट करवा लिए जाएंगे। तो उसके लिए जो है वो पंद्रह से पहले पहले यहाँ पर आपके लिए शेड्यूल जारी कर दिया जाएगा और पंद्रह दिन आपको जो है वो एग्ज़ाम की प्रिपरेशन के लिए दिए जाएंगे। कुछ इस तरह के बड़े निर्णय जो है यहाँ पर हिमाचल प्रदेश शिक्षा विभाग ने जो है वो लिए हैं। कुछ इस तरह की बड़ी अपडेट जो है आज रही है। उम्मीद करता हूँ ये अपडेट आपको अच्छी लगी होगी। तो ऐसी अपडेट के लिए हमारे साथ जुड़े रहिए। और आपको आईटीआई और पॉलिटेक्निक का बता चले कि आईटीआई में भी जो है कुछ इसी तरह के नियम फॉलो करने पड़ेंगे। वैक्सीनेशन और कोरोना टेस्ट जो यहाँ पर रिक्वायर्ड रहने वाले हैं सभी स्टूडेंट्स के लिए। और वहीं पॉलिटेक्निक की बात करें तो पॉलिटेक्निक के लिए भी जो है वो रीशेड्यूल जो हो जारी किया जाएगा, क्योंकि पहले जो है वो परीक्षाएं स्थगित कर दी गई थी, अब जो है दोबारा से जो शेड्यूल है वो जारी कर दिया जाएगा। तो कुछ इस तरह के जो है वो बड़े निर्णय हिमाचल प्रदेश में लिए गए हैं। तब तक के लिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ इस तरह की महत्वपूर्ण खबरों के साथ। तब तक के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। धन्यवाद।